हेलो दोस्तों, एक और न्यू वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। सो, इस वीडियो में हम लोग एक तीर से दो निशाने करेंगे, मतलब कि ये वीडियो दो लोगों के लिए काम आएगी। एक तो कंपटीशन लेवल की जो तैयारी कर रहे हैं वो, और दूसरा जो बीएड जिनका फर्स्ट सेमेस्टर है, क्योंकि इस बार से सेमेस्टर वाइज हो गया तो फर्स्ट सेमेस्टर जिनका है उस पर ये काम आएगी। ठीक है, तो देखिए आर्टिकल 1 से लेके इक्यावन तक की बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और बेसिक संविधान की संविधान हमारा कब बना, कैसे बना, कितने दिन में बना, कौन-कौन मतलब कि सदस्य थे और कहां-कहां से संविधान लिया गया। तो इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि भारतीय संविधान में किन देशों से क्या लिया गया है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं इस वर्ष मतलब कि 2021 में 26 जनवरी को हम भारतीय गणतंत्र के बहत्तरवें 72 वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं। ठीक है, फिर इसके बाद है इकहत्तरवें वर्ष दो हजार, सॉरी, इकहत्तर वर्ष पूर्व मतलब कि 26 जनवरी 1950 को भारत ने अपना संविधान लागू किया। ठीक है, उस दिन से को देश में गणतंत्र दिवस के तौर पे मनाया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहला क्वेश्चन कि भारतीय संविधान कब लागू हुआ, तो 26 जनवरी 1950 में लागू हुआ। ठीक है, फिर इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उनको देखेंगे, फिर इसके बाद देखेंगे किस जो देश से क्या क्या लिया गया है। ठीक है, अब देखिए भारत का संविधान दुनिया का सबसे लंबा संविधान मतलब कि लंबा लिखित संविधान है। तो एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया, क्या है कि भारतीय भारत का जो संविधान है सबसे लंबा लिखित संविधान है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये भी क्योंकि क्वेश्चन पूछा जाता है इससे। फिर नेक्स्ट है, इसमें विश्व के कई देशों से अलग-अलग और सर्वश्रेष्ठ कानूनी प्रावधान, अब देखिए क्या क्या कर लिया गया है, एक तो कानूनी प्रावधान हो गया, नियम हो गया, व्यवस्था हो गया और अधिकार शामिल किए गए हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, देखिएगा। नेक्स्ट है फिर अब देखिए यहां से बहुत ही है, देखिए सबसे पहले कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, तो नाम याद रखिएगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भारत के संविधान कौन सी समिति सभा के अध्यक्ष थे, निर्मात्री निर्मात्री सभा के अध्यक्ष थे। उनके नेतृत्व में संविधान सभा के सदस्यों ने विभिन्न देशों के संविधानों को पढ़ा और उनकी प्रमुख प्रावधानों, नियमों, ठीक है, प्रमुख प्रावधानों, नियमों और सर्वश्रेष्ठ शासन व्यवस्थाओं को भारतीय संविधान में शामिल किया। ठीक है, आजादी के बाद से इन सात दशकों में समय-समय पर वर्तमान अवस्थाओं, आवश्यकताओं के अनुसार कई संशोधन भी किए गए। ठीक है, मतलब कि जैसे जो इंपॉर्टेंट लगा उसमें भारतीय संविधान में संशोधन भी करे गए। ठीक है, तो आगे देखते हैं, जैसे कि अभी जीएसटी का संशोधन हुआ था, काफी टाइम हो गया अब तो। और फिर आगे देखते हैं संविधान से जुड़ी प्रमुख व्यवस्थाओं और प्रावधानों के बारे में, ठीक है, के बारे में जानते हैं और उन्हें किस देश से लिया गया है और क्या नाता है वो सब देखेंगे। तो देखिए सबसे पहला देश हो जाएगा हमारा संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं यूएसए। ठीक है, अब देखिए यहां से क्या क्या लिया गया उसको देखेंगे।
भारतीय संविधान में संविधान की सर्वोच्चता, ठीक है, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, निर्वाचन से राष्ट्रपति एवं उस पर महाभियोग, फिर है उपराष्ट्रपति, फिर है उच्चतम एवं उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों को हटाने की विधि। तो क्या क्या हो जाएगा हमारा, फिर से देख लेते हैं। संविधान की सर्वोच्चता, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, निर्वाचित राष्ट्रपति एवं उस पर महाभियोग, मतलब कि महाभियोग जब राष्ट्रपति को हटाना होता है तो उसके लिए उस पर महाभियोग लगाया जाता है, और उपराष्ट्रपति पर भी, ठीक है। तो उच्च उच्चतम एवं उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों को हटाने की विधि, ठीक है। तो ये सब सारी चीजें किस पे दी गई हैं, यूएसए के संविधान से ली गई हैं। फिर इसके बाद है अनुच्छेद 360, सबसे इंपॉर्टेंट, सॉरी ये अनुच्छेद 360 के तहत वित्तीय आपात, वित्तीय आपातकाल, मौलिक अधिकार से न्यायिक पूर्णावलोकन की व्यवस्था को दुनिया के सबसे पुराने लोकतांत्रिक देश अमेरिका के संविधान से लिया गया है, ठीक है। तो 360 याद रखिएगा, 360 में क्या दिया गया है, वित्तीय आपातकाल, ठीक है। फिर इसके बाद हम लोग देखेंगे ब्रिटेन। अब देखिए ब्रिटेन से क्या क्या लिया गया है, भारत की संसदीय शासन प्रणाली, जो संसदीय शासन प्रणाली है हमारी, ब्रिटेन से प्रेरित है। साथ ही संविधान में एकल नागरिकता, तो जो हम लोग के जो संविधान में है कि हमारा एक ही नागरिकता है, मतलब कि अगर हम लोग भारत के नागरिक हैं तो भारत के ही रहेंगे और किसी देश की नागरिकता हम लोग नहीं ले सकते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद है कानून निर्माण प्रक्रिया, विधि का शासन, विधि का शासन, मंत्रिमंडल प्रणाली, न्यायालय के विशेषाधिकार एवं संसदीय विशेषाधिकार और द्विसदनीय को ब्रिटेन संविधान से लिया गया, द्विसदनवाद को लिया गया, ठीक है। तो याद रखिएगा कुछ इंपॉर्टेंट्स हैं इस पे भी। और फिर इसके बाद और देखते हैं आगे, एकल नागरिकता के तहत भारतीय नागरिक किसी दूसरे देश की नागरिकता नहीं ले सकते हैं, ठीक है। तो जो अभी बोला वही है इस पे कि दूसरे देश के नागरिक, मतलब कि नागरिक हम लोग नहीं हो सकते अगर भारत की नागरिकता है हम लोग के पास तो, ठीक है। फिर इसके आगे देखेंगे जर्मनी से, तो जर्मनी में सबसे पहले हो जाएगा आपातकाल, मतलब कि भारत के संविधान में आपातकाल के समय के अधिकारों के संबंध में प्रावधान यूरोपीय देश जर्मनी के संविधान से लिया गया है, ठीक है। तो आपातकाल इंपॉर्टेंट हो गया कि अगर क्वेश्चन आ जाए कि आपातकाल से, हाँ क्वेश्चन के बाद इस, इस जो, जो हम लोग अभी देख रहे हैं इसका फिर हम लोग प्रैक्टिस सेट भी लगाएंगे जिसमें हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे इससे रिलेटेड, ठीक है। फिर आगे देखते हैं, इसमें आपातकाल के दौरान राष्ट्रपति के पास मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार के निलंबन संबंधी शक्तियां हैं, ठीक है। तो आपातकाल के समय मूलभूत अधिकारों में सरकार बदलाव कर सकती है कि अगर आपातकाल हो जाता है तो उसमें जो कुछ अधिकार हैं उनमें सरकार बदलाव कर सकती है, ठीक है। फिर आगे देखते हैं, फिर इसके बाद है, अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल से इनको देख लेते हैं, क्योंकि आपातकाल से रिलेटेड तीन इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ, ठीक है। फिर देखिए अब देख लेते हैं इनको आर्टिकल को भी। भारतीय संविधान में आपातकाल उपबंधों को तीन भागों में बांटा गया है, ठीक है। तो पहला आर्टिकल क्या हो जाएगा, तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपात स्थिति हो जाएगी। फिर तीन सौ छप्पन के तहत, तीन सौ छप्पन के तहत राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता या राष्ट्रपति, राष्ट्रपति शासन की स्थिति, ठीक है। और लास्ट जो हो जाएगा वित्तीय आपात स्थिति, जो कि अभी तक एक बार भी नहीं लगी है, तीन सौ साठ में है वो, ठीक है। तो याद रखिए कौन कौन सा हो गया, तीन सौ बावन, तीन सौ बावन में क्या दिया गया है, राष्ट्रीय आपाल, आपात स्थिति है। तीन सौ छप्पन में क्या दिया गया है, राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता, जैसे कि अगर राज्य में गवर्नर या फिर सीएम उसको अच्छी तरीके से नहीं चला पा रहा है और या फिर दंगे उंगे हो जाते हैं ज़्यादा, तो उसमें क्या हो जाता है, राष्ट्रपति शासन लग जाता है, ठीक है। तो वो हो जाएगा तीन सौ छप्पन में। और फिर इसके बाद है तीन सौ साठ, जिसमें दिया गया वित्तीय आपात स्थिति, ठीक है। तो ये हो गया हमारा, किससे लिया गया है, जर्मनी से लिया गया है। फिर इसके बाद है हमारा साउथ अफ्रीका, ठीक है, साउथ अफ्रीका। अब देखिए साउथ अफ्रीका से क्या क्या लिया गया उसको देखेंगे। भारतीय संविधान में संविधान संशोधन की प्रक्रिया संबंधी प्रावधान कहां से लिए गए हैं, संविधान संशोधन की प्रक्रिया कहां से ली गई है, तो आंसर हो जाएगा इसका साउथ अफ्रीका, ठीक है। फिर है राज्यों में, सॉरी राज्यसभा में सदस्यों का निर्वाचन प्रणाली और आदि कहां से लिया गया है, संविधान, दक्षिण अफ्रीका के संविधान से, ठीक है। तो दो इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया, क्या क्या हो गया, एक तो संविधान संशोधन हो गया और दूसरा राज्यों, राज्यसभा के, राज्यसभा में सदस्यों का निर्वाचन प्रणाली, ठीक है। फिर इसके बाद है राज्यसभा का जो कार्यकाल होगा कितना होगा, छह वर्ष होगा, ठीक है। तो राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है, छह वर्ष होता है। ये कहां से लिया गया है, साउथ अफ्रीका से। फिर इसके बाद विभिन्न राज्य विधानसभाओं में चुने गए विधायक अपने राज्य से राज्यसभा सदस्यों निर्वाचित के मतदान करते हैं, ठीक है। तो तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो गए साउथ अफ्रीका के। पहला हो जाएगा संविधान संशोधन, फिर इसके बाद है सदस्यों मतलब कि राज्यसभा, राज्यसभा से रिलेटेड जितना भी आएगा इसमें समझ लो ज्यादातर इसी में आ जाएगा साउथ अफ्रीका में ही, ठीक है। तो राज्यसभा में सदस्यों का निर्वाचन प्रणाली कहाँ से ली गई है, साउथ अफ्रीका। राज्यसभा का कार्यकाल जो होगा छह वर्ष होगा, कहाँ से लिया गया है, साउथ अफ्रीका से। फिर इसके बाद विधान, विभिन्न राज्य विधानसभाओं में चुने गए विधायक अपने राज्य से राज्यसभा सदस्यों ने निर्वाचन के लिए मतदान करते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट हो गया, कहाँ का है ये सारे सारे कहाँ के हो जाएंगे, साउथ अफ्रीका से। फिर इसके बाद है हमारा आयरलैंड, ठीक है।
अब आयरलैंड का देखते हैं। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व, याद रखिएगा पॉइंट जितने भी रेड से मैंने करे ये सारे इंपॉर्टेंट है। अगर ये पॉइंट आ जाता है तो डायरेक्ट आंसर किसका हो जाएगा, जो भी देश दिया गया है, ठीक है। तो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हो गया, फिर इसके बाद राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल की व्यवस्था हो गई, और राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत करा जाता है तो बारह हो जाता है, लोकसभा में होते हैं दो, ठीक है। तो किसके तहत होते हैं, साहित्य हो गया, कला हो गया, विज्ञान हो गया, सामाजिक सेवा के, और भी देख लेंगे जैसे प्रावधान प्रावधान आयरलैंड के संविधान से लिया गया है, ठीक है। फिर इसके बाद है फिर इसके बाद है भारतीय संविधान के भाग चार में चार में शामिल राज्य के नीति निर्देशक तत्व। तो याद रखिएगा भारत के नीति निर्देशक तत्व किस मतलब कि आर्टिकल्स में है, सॉरी भाग में है, तो ये चौथा भाग में है, ठीक है। ये हो गया हमारा। फिर इसके बाद आ जाएगा अनुच्छेद अनुच्छेद सैंतीस, ठीक है। तो सैंतीस याद रखिएगा, सैंतीस में क्या घोषणा करी गई है कि निर्देशक तत्व देश के शासन के मूल आधार हैं और कानून के निर्माण में इन सिद्धांतों को लागू करना राज्य का कर्तव्य है, ठीक है। तो ठीक है, इंपॉर्टेंट ज्यादा नहीं है, बट याद रखिएगा कि आर्टिकल जो 37 है ये भी कहाँ से लिया गया है, आयरलैंड के, ठीक है। तो आयरलैंड में क्या क्या हो जाएगा एक बार फिर से देख लेते हैं। राज्य के नीति निर्देशक तत्व हो गया, राज्य राज्यसभा में जो मनोनीत किए जाते हैं सदस्य उनके बारे में हो गया, और फिर इसके बाद दिया गया है भाग चार, तो भाग चार में क्या दिया है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, ठीक है। तो तीन चार हो गए हमारे, चार हो गए इस पे। फिर आगे देखते हैं हम लोग, आगे हमारा ऑस्ट्रेलिया। अब देखिए ऑस्ट्रेलिया की याद करने के लिए सबसे इजी है कि हमारा क्रिकेट में क्या होता है, ऑस्ट्रेलिया हमेशा किस पे रहती है, प्रथम में रहती है, तो यहाँ पे सूची हो जाएगा, ठीक है। तो समवर्ती सूची का प्रावधान कहाँ से लिया गया है, ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। और क्या दिया लिया गया ये भी देख लेते हैं। भारतीय संविधान की प्रस्तावना की भाषा, जो प्रस्तावना की भाषा भी है कहाँ से ली गई है, ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। फिर इसके बाद केंद्र एवं राज्य के बीच संबंध तथा शक्तियों का विभाजन, <clears throat> ये भी कहां से लिया गया है, ऑस्ट्रेलिया से। व्यापार वाणिज्य और संसद में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, अब देखिए संयुक्त बैठक है, जॉइंट सेशन इंग्लिश में बोलते हैं, तो ये भी कहां से लिया गया है, ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया से क्या क्या हो गया, एक तो प्रस्तावना की भाषा हो गई, फिर इसके बाद हो गया समवर्ती सूची है, केंद्र एवं राज्य के बीच संबंध एवं शक्तियां हो गई, और फिर इसके बाद है ज्वाइंट सेशन, ठीक है। तो ज्वाइंट सेशन किसके किसके बीच होता है ये देख लेंगे, ठीक है। आगे फिर देखते हैं, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में केवल एक ही बार संशोधन हुआ है, तो याद रखिएगा कब हुआ है, 1976 में, 1976 में बयालीसवां संविधान संशोधन था। और उस पर क्या क्या ऐड करा गया है ये देखेंगे। तो देखिए इस पे तीन शब्द ऐड करे गए थे, एक पहला शब्द हो जाएगा समाजवादी, दूसरा है धर्मनिरपेक्ष और तीसरा हो जाएगा अखंडता, ठीक है। तो क्वेश्चन इससे काफी पूछा जाता है कि संविधान सभा में या फिर प्रस्तावना में कब और कितने शब्द जोड़े गए हैं? तो कब जोड़ा गया है? बयालीसवां संविधान संशोधन था, कब हुआ था? 1976 में हुआ था। और तीन शब्द क्या हो जाएंगे? समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। फिर इसके बाद है कनाडा। कनाडा में इंपॉर्टेंट है भारतीय संविधान में संघ शासन व्यवस्था, संघीय शासन व्यवस्था के प्रावधान कहां से लिए गए हैं? कनाडा से लिए गए हैं। केंद्र के अधीन अधि अति विशिष्ट शक्तियां केंद्र द्वारा राज्य के राज्यपाल, राज्यपाल की नियुक्ति भी इसी में है। और राज, राष्ट्रपति का उच्चतम न्यायालय से परामर्श की जो प्राप्ति की, की व्यवस्था है वो भी किस पे है? आ, कनाडा में। और फिर इसके बाद कनाडा से ही लिया गया यूनियन ऑफ स्टेट्स की शब्द की अवधारणा आदि कनाडा के संविधान से लिया गया। ठीक है, तो तीन इंपॉर्टेंट हो गए, इस पे भी देख लीजिएगा। संघीय शासन व्यवस्था हो गया, फिर दूसरा हो जाएगा राज्यपाल की नियुक्ति और राष्ट्रपति का उच्चतम न्यायालय से परामर्श प्राप्ति करने की व्यवस्था। ठीक है, फिर नेक्स्ट है हमारा सोवियत संघ। तो इस पे क्या है? मौलिक कर्तव्य सबसे पहला हो गया, और फिर मूल कर्तव्य और प्रस्तावना में जो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय का आदर्श तत्कालीन यानी रूस से ही ये लिया गया। तो सबसे इंपॉर्टेंट है मौलिक कर्तव्य, कि मौलिक कर्तव्य हमारे कहाँ से लिए गए हैं? ये हो जाएगा सोवियत संघ रूस से। ठीक है, फिर इसके बाद है भारतीय संविधान की एक प्रमुख विशेषता यह भी है कि यह नागरिकों के अधिकारों और कर्तव्यों को संतुलित करता है। मतलब कि जो अधिकार हैं और कर्तव्य हैं उनको क्या करता है? बराबर करता है या संतुलित करता है। फिर अब देखिए एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे, आपातकाल के दौरान से भारतीय संविधान के मतलब कि भाग चार ए, जो कि उस पे आर्टिकल भी है इक्यावन ए या अनुच्छेद बोलेंगे उसको, इक्यावन ए है, बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के माध्यम से मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है ये भी, तो याद रखिएगा आपातकाल के दौरान भारतीय संविधान में भाग याद रखिएगा, पहला भाग क्या हो जाएगा? भाग जो है चार ए है और आर्टिकल हो जाएगा इक्यावन ए या फिर अनुच्छेद हो जाएगा इक्यावन ए। किस पे जोड़ा गया है, किस संविधान संशोधन से जोड़ा गया है, तो वो हो जाएगा बयालीसवें संविधान संशोधन। ईयर कौन सा था? 1976 था। ठीक है, तो ये हो गया हमारे कुछ इंपॉर्टेंट। अब देखिए जापान से देख लेते हैं। तो जापान संविधान, जो भारत संविधान है उस पर खाली विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया को जापान से जोड़ा गया है। तो जो भी लॉ से रिलेटेड होगा वो किससे जोड़ा गया है? जापान से। ठीक है, अब देखिए और भी कुछ है इंपॉर्टेंट, वो भी देखते हैं। भारतीय संविधान विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया का समावेश करके संसदीय प्रभु संप्रभुता और न्यायिक सर्वोच्चता के स्वास्थ्य समन, समन्वय को अपनाता है। ठीक है, फिर इसके बाद है विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया वह प्रक्रिया है जिसमें यदि संसद प्रक्रिया के तहत कोई कानून बनाए फिर वह कानून भले ही उचित हो या ना हो, लागू होने के बाद मान्य होगा। ठीक है, ओ सॉरी, हाँ चला गया।
हाँ मान्य होगा। हालांकि जो हमारा अनुच्छेद है, अनुच्छेद 21 की व्यापकता के अंतर्गत न्यायपालिका के कई मामलों पर विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया पर सम्यक प्रक्रिया यानी उसे कानून चुनौती देने को सर्वोच्चता दी गई है। ठीक है, तो इस पे खाली ये याद रखिएगा विधि द्वारा। और फिर इसके बाद आगे देखते हैं हम लोग, फ्रांस है। फ्रांस में भारतीय संविधान के गणनात्मक और प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता, बंधुता के आदर्श का सिद्धांत फ्रांस से लिया गया है। ठीक है, तो फिर संविधान, भारतीय संविधान में इन तीनों लोकतंत्र की आत्मा के तौर पर परिभाषित किया गया है। इसके बिना किसी स्वतंत्रता की कल्पना नहीं की जा सकती। तो तीन ही वर्ड्स है, इसको एक बार देख लीजिएगा क्या दिया गया है। भारतीय संविधान में गणनात्मक प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता, बंधुता के आदर्श का सिद्धांत कहाँ से लिया गया है? फ्रांस से लिया गया। बस यही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बाकी फिर ऐसे ही है। और ये हो गया हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो देखिए सबसे पहले जो हमारा इंपॉर्टेंट है वो देख लीजिए कब हमारा बना था, कब लागू हुआ था। और फिर इसके बाद अब देखिए यहाँ से स्टार्ट कर लीजिए, तो हमारे टोटल जो देश हैं दस हैं, दस हमारे जो संविधान जो बना था दस देशों से लिया गया था। ठीक है, तो यूएसए इंपॉर्टेंट है, ब्रिटेन हो गया क्योंकि इनसे क्वेश्चन आते ही रहते हैं, और जर्मनी हो गया क्योंकि आपातकाल है। फिर इसके बाद है दक्षिण अफ्रीका संशोधन याद रखिएगा, संविधान संशोधन और राज्यसभा, दो इंपॉर्टेंट वर्ड याद रखिएगा। फिर इसके बाद आयरलैंड है, आयरलैंड से क्या हो जाएगा, नीति निर्देशक तत्व याद रखिएगा, और राज राज्यसभा को मनोनीत करता है। ठीक है, बारह सदस्यों को मनोनीत करता है राष्ट्रपति। फिर इसके बाद चार हो गया। फिर इसके बाद है ऑस्ट्रेलिया हो गया, ऑस्ट्रेलिया में याद ही होगा, समवर्ती सूची है, प्रस्तावना की भाव ये हो जाएगा, और ज्वाइंट सेशन, तीन चीजें हो जाएंगी, प्रस्तावना की भाषा, समवर्ती सूची और ज्वाइंट सेशन, जिसको हिंदी में बोलते हैं संयुक्त बैठक। ठीक है, और फिर इसके बाद इसी में ये जो जोड़ा गया है शब्द, तीन शब्द है, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता। फिर इसके बाद है कनाडा, कनाडा में याद ही होगा संघीय शासन व्यवस्था। और फिर इसके बाद है राज्यपाल की नियुक्ति, राज्यपति राष्ट्रपति का उच्चतम न्यायालय के परामर्श प्राप्त करने की व्यवस्था, ठीक है, जो कि आर्टिकल 143 में है ये। और फिर सोवियत संघ है आ जाएगा क्योंकि मौलिक अधिकार है तो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मौलिक अधिकार से क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं एग्जाम में। तो कहाँ से लिया गया है? सोवियत संघ, रूस से। ठीक है, और फिर इसके बाद जापान हो गया, विधि हो गया, और फिर इसके बाद फ्रांस हो गया। ठीक है, तो ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं।
तो ये अभी बेसिक है और इम्पोर्टेंट भी है क्योंकि एग्जाम में काफ़ी बार ये पूछे भी गए हैं कि किस संविधान, संविधान हमारे जो भारतीय संविधान है ये कहाँ से लिया गया है या किस देश से लिया गया है वो, ठीक है। तो चलिए अगले वीडियो में हम लोग कुछ और इम्पोर्टेंट जैसे कि नागरिकता हो गई, फिर इसके बाद और भी आर्टिकल्स हैं उनसे क्वेश्चंस को देखेंगे और प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद। हाँ, शेयर जरूर कर दीजिएगा वीडियो, जिससे कि और लोग भी देख सकें ये।